जैसा कि स्वामी विकानन्द ने हमें बताया है, टेक अप वन एडिया, आप अपने जीवन में एक एडिया को टेक अप कर लो, उस एडिया को अपना जीवन बना लो, उस एडिया के बारे में सोचो, उस एडिया के बारे में सबने देखो, उस एडिया को जीओ, उस एडिया क अपने brain में, अपने muscles में, अपने नसों में, सब जगा भर जाने दो, बाकि जितने भी तमाम ideas हैं, उन सब को छोड़ दो, वही आपको one idea आपको success दिला देगी, सो यहाँ पर हम लोग English को fluent करने के लिए, एक idea पर काम कर रहे हैं, और अब आपको यह समझ में आ गया होगा, कि उस idea पर आपको belief करके practice करना होगा, जैसा कि हम लोगों के पास scientific data के recording चलते हैं, तो reading करने से हमें 25% benefit होता है, listening करने से 35% हमारी जो learning capacity है, वो improve करती है, visualize करने से 50% और doing process करने से 75% और speaking करने से 60% हमें benefit होती है, और अगर इन सब चीजों को मिला देते हैं, तो 95% हमें benefit होगी, तो आप यहाँ पर इस technique में read भी करेंगे, तो read करने से आपकी learning capacity में 25% का इजाफा होगा, सुनेंगे तो 35% होगा, speaking करेंगे तो 60% होगा, और doing process करेंगे तो 75% आपको benefit होगा, यहाँ पर doing process में आपको writing करना है, इसे दूसरे से talking भी करना है, तो चलिए, अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं, जैसे कि Dr. Bruno Frost के अनुसार, जितने प्रभावपुन तरीके से ग्यान इंद्रों का प्रियोग किया जाएगा, उतना ही बहतर याद करना, सीखना और धार करना संभाव हो पाएगा, सो इस बात को ध्यान में रखिए, कि आप जादा से जादा अपने ज्यान इंद्रियों का प्रियोग कीजिए, ताकि आपकी learning capacity इंप्रूब हो सके, सो आज हम लोग यहाँ पर जो discussion करेंगे, वो होगा interrogative negative sentences, और इसको बनाने का तरीका होता है, will, फिर subject, will not have been, plus verb में आयेंची, अब इकिस तरह का expression देगा, थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर expression को समझ लेते हैं, क्या तुम वर्सों से नहीं पस्ताते रहोगे, क्या तुम सुभा से गाना नहीं गाते रहोगे, क्या हम लोग आगामी मंगलवार से परिक्षा की त्यारी नहीं करते रहेंगे, क्या तुम्हारी पतनी वर्सों से तुम्हारा इंतिजार नहीं करते रहेगी, So, चलिए अब हम लोग यहाँ पर practice करते हैं हम लोगों को जैसा कि मालूम है कि हमें सीधा-सीधा एक word को कभी practice नहीं करना चाहिए इससे कोई ज़्यादा benefit नहीं होता है इसलिए हम लोगों को words का practice करना चाहिए बोलने का जैसा कि अक्सर बच्चे किया करते हैं यही कारण है कि जो भी बच्चे होते हैं आपके आस-पास में वो language को बहुत अच्छे से सीख जाते हैं क्योंकि वो एक-ख word को पीक नहीं करते हैं बलकि वो group of words को पीक करते हैं, सुनते हैं, फिर उसको बोलने का प्रयास करते हैं सो तब जाकर उनकी जो speaking होती है वो बहुत जादा fluent हो जाती है, तो चलिए अब हम लोग इसको यहाँ पर fix रखेंगे, फिर हम लोग इसको fix रखने वाले हैं और उसके बाद हम लोग इसको fix रखने वाले हैं, ठीक है, अब हम लोग in different different subject के साथ practice करेंगे, तो सबसे पहले यहा repenting for years का मतलब होता है, सालों से पस्ताना, ठीक है, जैसा कि यहाँ पर एक expression भी हम लोग ले लेते हैं, कि यहाँ पर इस तरह का कुछ sentence आएगा, क्या तुम वर्षों से नहीं पस्ताते रहोगे, क्या मैं वर्षों से पस्ताता हुआ नहीं रहोंगा, क्या वर्षों से पस्ता पस्ताती हुई नहीं रहेगी, ऐसा कुछ करके हम लोग expression लेते हैं, सो वर्षों से पस्ताना, सालों से पस्ताना को English हम कहेंगे, repenting for years, according to tense, सो अब चली हम लोग practice करते हैं, Will you not have been repenting for years? Will we not have been repenting for years? Will your wife not have been repenting for years? Will he not have been repenting for years? Will she not have been repenting for years? Will I not have been repenting for years? Will they not have been repenting for years? Will they not have been repenting for years? Will every person not have been repenting for years? Will every man not have been repenting for years? Will every child not have been repenting for years? Will some friends not have been repenting for years? Will some people not have been repenting for years? So, अब ये तो हमारा हो गया अब दूसरा हमारा यहाँ पे जो group of words है उसको peak करने वाले है तो देखे, जब भी आप group of words का practice करते हैं तो आपकी speaking smooth हो जाती है इसलिए ज़्यादा तर आप single word को सीखने के बज़ाए group of words को जरूर अभ्यास में लीजिए So, singing songs since the morning यानि कि सुबा से गाना गाना ठीक है अब इसमें हम इसको fix रखने वाले हैं और इसको fix रखेंगे और इसको fix रखेंगे expression को समझने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या तुम सुबा से गाना नहीं गाते रहोगे ऐसा है ठीक है तो चलिए अब इसको हम लोग practice करते हैं Will you not have been singing songs since the morning? Will we not have been singing songs since the morning? Will your wife not have been singing songs since the morning? Will he not have been singing songs since the morning? Will she not have been singing songs since the morning? Will I not have been singing songs since the morning? Will they not have been singing songs since the morning? Will every person not have been singing songs since the morning? Will every man not have been singing songs since the morning? Will every child not have been singing songs since the morning? Will some friends not have been singing songs since the morning? will some people not have been singing songs since the morning अब next हमारे पास group of words है that is this preparing for the exam from next to stay so अब इस वाले group of words को हम लोग practice करेंगे इसका क्या मतलब होता है preparation for the exam from the next त्यारे करना तो आने वाले Tuesday से exam की त्यारे शुरू करना को हम कहेंगे preparing for the exam from next to stay आपको मैं यहाँ पर बता दू कि जो भी आपके days होते हैं days के जो नेम होते हैं Sunday, Monday, Tuesday उसको capital letter से शुरू करना पड़ता है ठीक है और exam है तो यहाँ पर यह एक वावल सांड दे रहा है इसलिए दह का उचार दह नहीं बलके दी होगा तो preparing for the exam from next Tuesday होगा अब चलिए अब हम लोग different different subject के साथ इसका practice करना शू करते हैं Will you not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will your wife not have been preparing for the exam from next Tuesday? विल फिल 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 फि अब हमारे पास next group of words है writing the exam मतलब की परिक्षा लिखना को हम English में कहेंगे writing the exam So, अब चलिए different different group of words का हम practice कर रहे हैं with different different subject के साथ So, चलिए Will you not have been writing the exam? Will we not have been writing the exam? Will your wife not have been writing the exam? Will he not have been writing the exam? Will she not have been writing the exam? Will I not have been writing the exam? Will they not have been writing the exam? Will every person not have been writing the exam? Will every man not have been writing the exam? Will every child not have been writing the exam? Well some friends not have been writing the exam Well some people not have been writing the exam Waiting for you for years सालों से तुम्हारा इंतिजार करना अब इस वाले ग्रूप आफ वर्ट्स को हम लोग प्रैक्टिस करते हैं आप यहां पर भी एक्सप्रेशन के तौर पे देख सकते हो क्या तुम्हारी पतनी वर्शों से तुम्हारा इंतिजार नहीं करती रहेगी और इसको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो तो चलिए अब हम लोग इसको different different subject के साथ इस group of words को practice करेंगे विल आ ना बना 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 ब Will some people not have been waiting for you for years? Playing जैसा की एक word है, तो आपको मालूम है, इसका मतलब होता है खेलना, और अब आपको इससे थोड़ा सा extra practice कर लेना है. Will you not have been playing? Will we not have been playing? Will your wife not have been playing? Will he not have been playing? Will she not have been playing? Will I not have been playing? Will they not have been playing? Will every person not have been playing? Will every man not have been playing? Will every child not have been playing? Will some friends not have been playing? Will some people not have been playing? Watching him मतलब से देखना, अब चलिए हम लोग इसकी साँ दिफेंड दिफेंड दिफेंड, subject के साथ practice करते हैं. 12 विल यो ना उब बीन वातीइ ना उब ना उब लाका कें? 13 विल यूर विल भीना उब बीन वातीजक कि महलेगेगेगे Bowl quantitative Mahle व्ल भी जूज़ मैं आव लूज़ नूज़ यंद यूज़ यूऊ़ नूज़ टी मुझ विल ार पम बचले यूज़ फेल्स क порसन कावओ shirt दूज़ Will every man not have been watching him? Will every child not have been watching him? Will some friends not have been watching him? Will some people not have been watching him? Driving का मत्तम होता है गाड़ी चलाना और अब हम लोग इसके साथ प्राक्टिस करेंगे, आप एक्स्परेशन को समझते रहिएगा. Will you not have been driving? Will we not have been driving? Will your wife not have been driving? Will he not have been driving? Will she not have been driving? Will I not have been driving? Will they not have been driving? Will every person not have been driving? Will every man not have been driving? Will every child not have been driving? Will some friends not have been driving? और अब हमारे पास है talking to him on the phone यानि उससे phone में बात करना विल ये नट बेन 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 पहलतों में बहस करना, बेकार का बहस करना, को इंगलिश में कहेंगे आर्गुविंग इन वन, अब हम लोग दिफरें दिफरेंट सब्जेक्ट के साथ इसका प्रैक्टिस करेंगे. आप इस तरीके से, आपने इस टेबल को रिट कर लिया है. और आप सोच रहे होंगे, आपको तो बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन आपको बोर नहीं होना है, क्योंकि आप अभी इस तरीके से लिसनिंग करके, स्पिकिंग, राइटिंग करके आप क्या करेंगे, अपनी स्पीच और्गेंज को ट्रेंट करेंगे. तो जितना आप सुनेंगे और जितना बोलेंगे, आपका स्पीच और्गेंज स्ट्रेंट हो जाएगा. जैसे माल लिजिए कि आप साइकल चलाते हैं, अगर फर्स टाइम पर आप साइकल चला रहे हैं, तो आप देखिएगा कि आप बहुत डरेवे रहेंगे, निची के दरफ देखेंगे, सड़क को देखना शुरू करेंगे, और हो सकता है कि आप साइकल को सम्हाल भी नहीं पाईएगा. लेकिन जैसी रोज रोज एक दिन किया, दो दिन किया, तिसरे दिन किया, फॉर्थ दिन किया, फिफ्थ दिन किया, जैसे जैसे आप रोज इसे करना शुरू करेंगे, तो एक सम्हाल ऐसा आएगा कि साइकल आप बहुत ही मज़े से चला पाएंगे, आपको साइकल के बारे म ब्रेक, पैडल, यह सब कुछ भी सोचनी की जरूत नहीं पड़ेगी, आप कुछ और सोचेंगे, और आप असानी से साइकल को चला पाएंगे, बिल्कूल यहाँ पर भी हम लोग वही कर रहे हैं, तो चलिए, अब हम लोग second method के तरफ आते हैं, और second method में अब हम लोग क्या करेंगे, कि किसी एक group of words को fix रखेंगे, और different different, जो हमारे पास, sorry, यहाँ पर हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, कि अब हम लोग subject को fix रखने वाले हैं, subject को fix रखेंगे, यह जो है, इसको fix रखेंगे, और different represent जो group of words है उसके साथ हम लोग practice करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं अब हमें क्या करना है अब हमें वी के साथ practice करना है वीनोट हमें बिन्हें रेपाने नंहें व만 करेंटिंगार्यश्यश्यकर ज्यार्यकर य्यूह र Вы्मार्यकर्व के रब प्रहिबा लक्करेंगे Will we not have been watching him? Will we not have been driving? Will we not have been talking to him on the phone? Will we not have been arguing in van? अब आपको your wife यानि की आपकी पत्री ऐसा इसका मतलब होता है और अब इसके साथ हम लोग क्या करेंगे? प्राक्टिस करेंगे Will your wife not have been repenting for years? Will your wife not have been singing songs since the morning? Will your wife not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will your wife not have been writing the exam? Will your wife not have been waiting for you for years? Will your wife not have been playing? Will your wife not have been watching him? Will your wife not have been driving? Will your wife not have been talking to him on the phone? Will your wife not have been arguing in van? अब आपको ही वाले सब्जेक्ट को फिक्स सकना है और अब डिफरेंट डिफरेंट ग्रोप आप वर्ड्स के साथ जो एक्शन वर्ड्स हैं आपके पास उसके साथ प्राक्टिस करना है Will he not have been repenting for years? Will he not have been singing song since the morning? Will he not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will he not have been writing the exam? Will he not have been waiting for you for years? Will he not have been playing? Will he not have been watching him? Will he not have been driving? Will he not have been talking to him on the phone? Will he not have been arguing in van? अब हमारे पास नेक्स्ट है शीव Will she not have been repenting for years? Will she not have been singing song since the morning? Will she not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will she not have been writing the exam? Will she not have been waiting for you for years? Will she not have been playing? Will she not have been watching him? Will she not have been driving? Will she not have been talking to him on the phone? Will she not have been arguing in van? अब हमारे पास है आई सब्जेक्ट Will I not have been repenting for years? Will I not have been singing song since the morning? Will I not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will I not have been writing the exam? Will I not have been waiting for you for years? Will I not have been playing? Will I not have been watching him? Will I not have been driving? Will I not have been talking to him on the phone? Will I not have been arguing in vain? अब हम प्राक्तिस करेंगे दे के साथ Will they not have been repenting for years? Will they not have been singing song since the morning? Will they not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will they not have been writing the exam? Will they not have been waiting for you for years? Will they not have been playing? Will they not have been watching him? Will they not have been driving? Will they not have been talking to him on the phone? वह जे नोजता बंगा पर एक ने नहीं पर समारे पास next day every person will every person not have been repenting for years will every person not have been singing song since the morning will every person not have been preparing for the exam from next Tuesday will every person not have been writing the exam Will every umRI not have been waiting for you for years? Will every parson not have been playing? Will every parson not have been watching him? Will every parson not have been driving? Will every parson not have been talking to him on the phone? Will every parson not have been arguing in when? अब नेक्स दे, एवरी मैं एवरी मैं का मतल होता है हर आदमी विल एवरी मैं नोट have been repenting for years? विल एवरी मैं नोट have been singing song since the morning? विल एवरी मैं नोट have been preparing for the exam from next Tuesday? विल एवरी मैं नोट have been writing the exam? Will every man not have been waiting for you for years? Will every man not have been playing? Will every man not have been watching him? Will every man not have been driving? Will every man not have been talking to him on the phone? Will every man not have been arguing in van? Abhe every child मतलब हर बच्चा Will every child not have been repenting for years? Will every child not have been singing songs since the morning? Will every child not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will every child not have been writing the exam? Will every child not have been waiting for you for years? Will every child not have been watching him? Will every child not have been driving? Will every child not have been talking to him on the phone? Will every child not have been arguing in van? Some friends ka matab hota hai, kuchh dost. Will some friends not have been repenting for years? Will some friends not have been singing songs since the morning? Will some friends not have been preparing for the exam for next Tuesday? Will some friends not have been writing the exam? Will some friends not have been waiting for you for years? Will some friends not have been playing? Will some friends not have been watching him? Will some friends not have been driving? Will some friends not have been driving? not have been talking to him on the phone? Will some friends not have been arguing in when? अब हमारा लास्टेर, some people कमतना होताय कुछ लोग. Will some people not have been repenting for years? Will some people not have been singing song since the morning? Will some people not have been preparing for the exam from next Tuesday? Will some people not have been writing the exam? Will some people not have been waiting for you for years? Will some people not have been playing? Will some people not have been watching him? Will some people not have been driving? Will some people not have been talking to him on the phone. Will some people not have been arguing in when? So, आपने second method से भी इसे study कर लिया है. So, आभी साब बोलिये भी और लिखे भी.